इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Glimestar M 2 Tablet दो एंटी डायबिटिक दवाओं का मिश्रण है, ग्लिमेपायराइड और मेटफॉर्मिन। ग्लाइमपिराइड, जो एक सल्फोनील्यूरिया है, अग्न्याशय द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाकर कार्य करता है। मेटफॉर्मिन, जो एक बिगुआनाइड है, यकृत में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करके, आंतों से ग्लूकोज के अवशोषण में देरी करके और इंसुलिन के प्रति शरीर की प्रतिक्रिया को बढ़ाकर कार्य करता है। संक्षेप में, दो दवाएं एक साथ रक्त शर्करा के स्तर को बहुत उच्च स्तर तक बढ़ने से रोकती हैं और इस प्रकार आपके मधुमेह को नियंत्रण में रखती हैं। टाइप दो मधुमेह एक पुरानी या आजीवन स्थिति है जो आपके शरीर द्वारा ग्लूकोज को संसाधित करने के तरीके को प्रभावित करती है। टाइप दो मधुमेह वाले लोग या तो पर्याप्त इंसुलिन का उत्पादन नहीं करते हैं या यदि इंसुलिन का उत्पादन होता है तो यह शरीर में अपना कार्य यानी कि इंसुलिन प्रतिरोध करने में असमर्थ होता है। इससे ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है और बार बार पेशाब आना, प्यास का बढ़ना और भूख का बढ़ना जैसे लक्षण शुरू हो जाते हैं। यह त्वचा संक्रमण, आंखों की समस्याओं यानी कि रेटिनोपैथी, तंत्रिका क्षति यानी कि न्यूरोपैथी, मधुमेह पैर यानी कि पैर का अल्सर, गुर्दे की बीमारी यानी कि नेफ्रोपैथी, उच्च रक्तचाप और यहाँ तक स्ट्रोक जैसी गंभीर जटिलताओं को जन्म दे सकता है। उल्लिखित क्रियाविधि, Glimestar M 2 Tablet की दो दवाएं आपके ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित रखने के लिए एक साथ काम करती हैं। मधुमेह के कई अक्षम करने वाले दुष्प्रभावों का उल्लेख करने के लिए रक्त शर्करा का सख्त नियंत्रण विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। Glimestar M 2 Tablet स्वस्थ जीवनशैली में बदलाव जैसे वजन घटाने, नियमित व्यायाम, स्वस्थ आहार आदि के साथ लिया जाने पर इष्टतम प्रभाव दिखाता है। Glimestar M 2 Tablet को खराब पेट से बचने के लिए भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। अच्छे नतीजे पाने के लिए Glimestar M 2 Tablet को दिन में एक ही समय पर हर बार लिया जाना चाहिए। बेहतर सलाह के लिए आपका डॉक्टर तय करेगा कि कौन सी खुराक लेनी चाहिए और यह आपकी स्थिति के आधार पर समय पर बदल सकता है। Glimestar M 2 Tablet का एक सामान्य दुष्प्रभाव हाइपोग्लाइकमिया यानी कि निम्न रक्त शर्करा का स्तर है, जिसमें चक्कर आना, पसीना आना, धड़कन, भूख लगना, शुष्क मुंह और त्वचा आदि शामिल हैं। इसलिए हाइपोग्लाइकमिया से बचने के लिए आपको भोजन छोड़ना नहीं चाहिए और साथ ही साथ ले जाना चाहिए आपके साथ चीनी का कुछ रूप। अन्य दुष्प्रभावों में स्वाद परिवर्तन, जी मिचलाना, दस्त, पेट दर्द, सिर दर्द, ऊपरी श्वास प्रश्वास के लक्षण शामिल हैं। Glimestar M 2 Tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना बेहतर महसूस होने पर भी बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि शुगर का स्तर बदलता रहता है।
अगर आप Glimestar M 2 Tablet का सेवन अचानक बंद कर देते हैं तो यह आपके शुगर के स्तर को बढ़ा सकता है, जिससे आंखों की रोशनी कम होने यानी कि रेटिनोपैथी, किडनी यानी कि नेफ्रोपैथी और नसों को नुकसान यानी कि न्यूरोपैथी होने का खतरा बढ़ सकता है। अगर आपको टाइप एक डायबिटीज मेलिटस, किडनी या लीवर की गंभीर बीमारी है तो Glimestar M 2 Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए। कृपया अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आपको किसी भी प्रकार की हृदय रोग है, गर्भवती होने की योजना बना रही है या स्तनपान करा रही हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।